प्लांट में नूट्रीशन के बारे में तो यह फोटो आटोट्रॉफिक नूट्रीशन क्या होता है मैंने पहले भी आपको बताया था कि फोटो आटोट्रॉफिक नूट्रीशन मिंस प्लांट में नूट्रीशन या फोटो सिंथेसिस कहते हैं उसको फोटो सिंथेसिस को समझने के लिए थोड़ा सा हम लोग चलते है और जानते हैं कि फोटो सिंथेसिस है क्या तो फोटो सिंथेसिस जो है यह दो वर्ड से मिल करके बनाया है फोटो और सिंथेसिस तो desen domestically 259 है तो फोटो का मतलब होता है लाइट आप लोग जानते हैं और मतलब होता है पुटिंग टुगेधर की पुटिंग टुगेधर तो लाइट यानि फोटो नभला ब्लाइट और putting together यानि एक साथ रखना तो यहां पर दिखें डेफिनीशन में क्या लिखा हूँ है दो प्रोसेस कहा रहा है कि दो प्रोसेस हम लोग बात कर रहे है कि अखिर फोटो सिंथेस्स है क्या तो क्या बोल रहा है दो प्रोसेस्ट इन विस अग्रीन सब्सक्राइब करना अपने बड़ा ही एक अजीब कारनामा है जो दुनिया में या इस पूरे प्रोसेस है जिसमें एक लिविंग और्गेनिजम फिजिकल प्रोसेस में लाइट एनर्जी को ले करके अपने लिए फूड प्रिपेर करता है ठीक है ना अब इसको जोड़ने के लिए मने यहां पर फिजिकल बायोलोजिकल और केमिकल तीनों तरीके के प्रोसेस इंवाल्व होते हैं फोटो सिंथेसिस में इसलिए फोटो सिंथेसिस को हम लोग एक और नाम से जानते हैं इसको कहते हैं फिजिको बायो केमिकल प्रोसेस फिजिको यानि फिजिकल प्रोसेस है जिसमें यह लाइट एनर्जी को एब्सॉर्ब करते हैं बाइलोजि ወ जो प्रोस्स का betश चिया इसको क्या कहते है फिजिक बायो केमिकल प्रोसर सेखेющा क्या उन्स का उन्टियड से जानने की कोutus करते हैं यहां में मैंने बोड पे लिखा हुआ है आप अपना कॉपी पेल लेकर के बैठिये और हर एक डेफिनीशन को हर एक क्वाइंट को अच्छी तरीके से नोट करते रहे हैं यह आपके बड़े काम आने वाले हैं ठीक है चलिए तो सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा वह है आप-फोटो-सिंधेशिष यानि फोटो-सिंधेशिष होता कहां है थे हैं तो पोटो-सिंधेशिंद आँ फोटो-सिंधेशिष इस किया था, chloroplast is considered as the kitchen house of the cell. Kitchen house, why it is considered as the kitchen house of the cell? Because the photosynthesis takes place in the chloroplast. Chloroplast के अंदर में photosynthesis होता है, so why it is known as the kitchen house of the cell. So, let us see the structure of the chloroplast. The photosynthesis, site of the photosynthesis is the chloroplast. Chloroplast is the site of photosynthesis. It is also considered as the kitchen house of the cell. It is kitchen house of the cell. It is kitchen house of the cell. Photosynthesis takes place in chloroplast. Let's see the structure of this chloroplast. Chloroplast की अगर structure को देखने की बात करें, तो आप देख सकते हो कि chloroplast का structure कैसा है. थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूं ताकि आपको देखने में ज्यादा दिक्कत ना हो. समझ में भी आए चलिए थोड़ा सा मैंने जूम कर दिया है. अब आप देखो यह chloroplast का structure आपने बुक में भी देख सकते हो इसको बना करके आप लोग practice करना. देखो chloroplast कैसा होता है? ओल से होता है. ठीक है ना? ू быल西 चलिए मेंबरेन बौंड गडै। ना दिक्रिए टूरे किवाड़ प्रॉक्त रदीनों मेंदाओ। रिखारा है, देखर मेंजित अ अब्रैनों अनरे стрाप्रिछूंझी मेंदाओ ऻिङक्षब पांचूंगा है Grena the first part is grenarise second part is jetzt 뭐가 their कर अदिस तो अभेरोप्राष्ट ग्रेन आज ने अज मैटरी को यह उसे हम लोग कहते हैं मैटरीक्स मैटरिक का नेचर का इसा होता है matrix का nature होता है proteinaceous proteinaceous matrix होता इसका तो protein यानि proteinous nature का होता है इसको हम लोग कहते है proteinaceous matrix okay it is divided into two parts जैसे मैंने बताया the first part is the grain a पहला part इसका क्या है grain a second part is stroma grain अब आप देख रहे हो यह जितने भी आपको structure दिखाई दे रहे हैं यह सिक्कों की धेर की तरह नहीं आपको दिखाई दे रहे हैं यह सारे structure ग्रेना बनाते हैं यह सब मिल करके बनाते हैं इस ग्रेना अगर एक एक ग्रेना की बात करें अगर एक एक ग्रेनम की बात करेंगे अगर singular form में तो इस ग्रेनम इस composed of the many thin flat and sack like structure यह बहुत सारे thin flat and sack स्ट्रक्चर से मिल करके बने होते हैं यहां पर मैंने लिखा भी है लाइट फिस इनको क्या कहते हैं इनको स्ट्रक्चर होता है इनके अंदर में ग्रीन कलर के पिगमेंट्स पाए जाते हैं उनको आम लोग कहते हैं ख्लोरोफिल तो chlorophyll पाए जाता है कहां पे थाइलेक्वाइट के अंदर में थाइलेक्वाइट मिल करके क्या बनाते हैं ग्रेनम बनाते हैं So the granum is help in the light phase of photosynthesis chlorophyll का काम क्या होता है? chlorophyll का काम होता है light energy को absorb करना तो light energy को absorb करने के लिए chlorophyll की जरूत है और वो chlorophyll कहां मिलता है? stroma के अंदर में क्या होता है? dark phase of photosynthesis होता है यानि रात के समय जो photosynthesis की प्रक्रियाएं होती है अब जानते हैं कि रात के समय sunlight नहीं होती है तो photosynthesis नहीं होगा लेकिन जो भी raw material का formation होगा जो preparation होगा raw materials का या जो light dark phase में क्या होता है? अभी हम लोग discuss करने वाले हैं वहाँ पे reduction होता है carbon dioxide का जिससे glucose का formation होता है तो उसको हम लोग discuss करेंगे तो वो सारी जो processes वो कहा होते हैं वो होते हैं stroma के अंदर में ठीक है तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि site of photosynthesis क्या है और वो कहा कहा कैसे क्या होता है उसके बारे में हम के बारे में अगले point की तरफ चलते हैं जिसमें हम लोग बात करेंगे photosynthetic pigments के बारे में then now we are going to discuss about the photosynthetic pigment we have already know about the photosynthesis and what is the site of the photosynthesis we have already discussed about that now move to the next point is the photosynthetic pigment and what is the photosynthetic pigment the pigment which involve in the photosynthesis is known as the photosynthetic pigment it means those help in the absorption of the visible light energy from the solar radiation then it is known as the photosynthetic pigment photosynthetic pigment क्या है photosynthetic pigment वो pigments है जो photosynthesis में मदद करते हैं और light energy को absorb करने में सहायता करते हैं इन photosynthetic pigments को दो पार्ट में हम लोगों ने डिवाइड कर दिया है एक है essential pigments और एक है accessory pigment essential मतलब जानते ही है जो बहुत ज़्यादा जरूरी हो these are much required for the photosynthesis and accessory it means that help in absorbing the solar radiation accessory मतलब सहायक जो सहायता करते हैं सहायक है यह main तो है essential वाले और दूसरे है accessory यानि जो सहायता करते है solar radiation को absorb करने में तो essential में आते हैं हमारे chlorophyll chlorophyll कैसे होते हैं these are the green color pigment अभी हम लोगों ने बात किया कि chlorophyll कैसे होते हैं green color pigment होते हैं इसी की वाज़से plant के जो green is part है यानि जो leaves है उनका color green दिखाई देता है तो इनको हम लोग कहते हैं कि यह essential है they absorb the solar radiation इनका main काम ही होता है solar radiation को absorb करना जैसे जैसे आप higher classes में जाएंगे तो chlorophyll के बारे में पढ़ेंगे बड़े सारे organisms हैं जिनके अंदर में अलग-अलग टाइप के chlorophyll पाए जाता है यह क्लोरोफिल के टाइप कौन-कौन से है A B C D E ठीक है ना bacteria chlorophyll जो bacteria के अंदर में पाए जाता है और उसी से उसी तरीके का एक दूसरा compound होता है bacteria viridine तो यह सब essential है it means they are much required for the process of photosynthesis in absorbing the solar radiation secondary the second one is the accessory accessory मतलब जो photosynthesis में chlorophyll की सहायता करते हैं यानि solar radiation को absorb करने में मदद करते हैं these are known as the carotenoids यह carotenoids होते हैं तो यह carotenoid accessory हैं यह दो तरीके के होते हैं या इनको दो पाइट में divide कर सकते हैं एक को कहते हैं later carotene और को कहते है whats walls यह upset निकान इनको कहां से निकाला जाता है अलग किया जाता है उसके फोट होता है जयंदर वापिटीन होता है जैंतोफील है cycloray को transfer कर देते हैं तो पिग्मेंट है तोसिंख है की बारे में जाना है कि वह पिग्मेंट जो फो पॉतो कान फोलर रेडियेशन को एंस्ट परने में मदद करते हैं उनोंin को कहते हैं फोटो सिंखत हुमें एक्सेसरी सहरी सेंजियल 메ं में क्लोरोफिल होते हैं और से सर्ग like with का विद्र को बारी में हुद्र में डिवाइड कर दिया करोतीन ऑ मैंदर्फिल में के यांदोवरे दि वार। करते हैं फ्क है तो इनके बारे में हम एजाना हैब अब लाइट long Energy को एबसौर्ब करना है तो लाइट के पास जो एणर्जी होती है पहले भी लोगों है जब भी चैप्टर लाइट पढ़ा होगा तो उसमें जाना होगा बिन्दु को हम लोग क्या बोलते हैं और फोटान बोलते हैं और फोटान के पास में जो एनर्जी होती है उसको हम लोग कहते हैं क्वांटा क्या कहते हैं उसको क्वांटा एनर्जी कहते हैं क्वांटा कहते हैं ठीक है ना तो दिस इस नोन as quanta quanta represent the energy content by the individual photon किसी भी एक photon के पास में जो energy होती है उनको हम लोग कहते है quanta photons are also consider as the packets of energy photons को क्या कहते है packets of energy कहते हैं क्योंकि इनके पास energy present होता है तो इनको हम लोग कहते हैं packets of energy they are consider as the packets of energy दूसरी महुत पूली चीज़ आपको बताओं कि जो photosynthesis का जो rate होता है वो light के अलग-अलग color के उपर में भी depend करता है अब light अब बड़ी सारी बाते आपको यहां पर समझानी पड़ेंगी कि light wavelength energy frequency इन सब के बीच के relation को बताना पड़ेगा आपको समझाने के लिए अगर मैं बात करूं कि light जिसकी wavelength कम है तो उसके पास energy क्या होती है ज्यादा होती है और जिसके पास wavelength ज्यादा है उसके पास energy कम होती है तो अब इस बात को समझते हुए समझाते हुए थोड़ा आगे classes में पढ़ेंगे तो physics में जब जाएंगे तो यह सारी चीजह बड़ी क्लियरली आपको समझ में आएंगी यहां पर छोटा मोटा थोड़ा सा मैं बताने से आपको क्लियर नहीं होगा और आप confusion में रह जाएंगे तो आपको यह बात बता दूं कई बार एक्जाम में पूछा भी है या इस तरीके की question देखने को मिलते हैं कि कि color में फोटो सिंतेसिस का रेट सभसे ज़्यादा होता है तो कई बार कई लोगों का कहbor Hey! और । अज़ाओ युक्न आपको बताओं कि green color में सबसे कम रेट होता है photosynthesis का पड़ता है तो यह reject नहीं को धा भी खोर्तेसिस का सबसे जढ़ता है फोटो सिंथेसिस का सबसे ज्यादा रेट किसमें होता है रेड कलर की लाइट में होता है उसके बाद ब्लू कलर में और सबसे कम होता है ग्रीन कलर में ठीक है ना तो ग्रीन कलर में जो फोटो सिंथेसिस का रेट होता है सबसे कम उससे ज्यादा ब्लू में और सबसे ज्यादा रेड कलर की लाइट में होता है यह कि ऽब है जोपी Like के unय हिर इंतिक इंवा कैसे होते हैं। और दूसरा पार्ट होता है जिसमें कोस्मिक रेज, एक्स रेज, अल्फा रेज, गामा रेज, फ़लाना, डिकाना, सारे के सारे होते हैं, तो यह जो visible light है, वही हमारा light का main spectrum है, तो उसी spectrum में अलग-अलग color होते हैं, सभी color, अब सबसे ज़्यादा तो rate किस में होगा, white light में होगा, जो sunlight होती है, वो white होती है, पिला हमें द तरफ अच्छी तरीके से जैसे आपको समझ में आये इसको note कर लिए आपको यह और रही है जो समझ में होगा और कि पूछ लेंगे छली अगले टौपीक की तरफ चलते हैं और जानते हैं चली तो हम लोग बात कर रहे थे raw material और फोटो सिंथेसिस के बारे में तो raw material में सबसे पहले बात करते हैं carbon dioxide की तो यह जो carbon dioxide है water है और energy है अब आप जानते हो कि भाई जो हम लोग बना रहे हैं जो iße उसरोंफ दो प्रोसिंस कर रहे हैं तो प्रोसिंथेसिसिस के प्रोसिसमें पहले हैं अम लोगों ने है कि यह carbon dioxide सब्सक्राइबट करके अपने इसमें देखते हैं कि और आप्ने तो मेटा ऑफ世界 में लीए जो जैसे रेस्परीश के प्रोसेस में यह यह कर्भंझ और वो इसा selected के को आक्साइड क्या होसकता होती यह वह कार्बन रॉक्साइड Ich कहां से लेंगे atmosphere से लेंगे दूसरा है पानी है पानी यह कहा से लेंगे इंको पानी का मेंसर्स तो सब के लिए मेंस इस किया है SL qui हम लोग अगर हैंड पंप लगाना हो तो उसके लिए मिटिक हो देंगे तो स्वाइल से यह वाटर को एब्जॉर्फ करते हैं और वह कैसे करते हैं through their roots roots absorb the water for the plant and third was is the energy raw materials हमारे पास आगए तो energy भी तो चाहिए अगर gas चुला नहीं रहेगा तो खाना कैसे बनेगा तो plant के लिए gas चुले का काम कौन करता है sun करता है तो sun की solar energy को कौन absorb करेगा chlorophyll absorb करेगा और उसको किस में convert कर देगा ATP में adenosine triphosphate नाम याद रखे गए ATP adenosine triphosphate में convert कर देगा तो यह हमारे raw material हो गया है तो हम लोगों ने जाना कि आखिर कहां होगा kitchen कहां है इसके बारे में जानकारी लिया यानि chloroplast का structure देख लिया photosynthetic pigments यानी energy यानि खाना आपको कैसे बनाना है आपके घरों में खाना कैसे कैसे बंता है lpg upढ़ ऑस्याद啊 का कभीकभी ऐसा होता मनें तो आपने ज्यानलिए कि photosynthetic pigment क्या है उसके पास solar radiation energy के बारे में जान लिया raw material जान लिया कि आखिर खाने में क्या बनने वाला है तो खाने में क्या बनने वाला है यह भी हम लोगों ने जान लिया अब देखते हैं इस mechanism को कि यह photosynthesis का जो mechanism है वो कैसे होता है और वो प्रक्रियाएं किस तरीके से होती है तो चलिए बात करते हैं सिधे सिधे mechanism of photosynthesis तो mechanism में हम लोग समझने का प्रियास करेंगे कि किस तरीके से यह सारी material मिल करके plant के लिए food prepare का काम करते हैं तो हम लोग बात करेंगे mechanism of photosynthesis की तो photosynthesis की mechanism को दो पार्ट में divide कर दिया गया है एक वो processes जो दिन के समय यानि light energy में होते हैं और दूसरे वो process जो रात के समय dark में होते हैं तो जो दिन के समय phases होते हैं उनको हम लोग कहते हैं light phase यह कहां होते हैं यह होते हैं photosynthesis के ग्रेना वाले reason में क्यूंकि ग्रेना के पास था और था था यह ग्रीन कलर के pigments पाए जाते थे जिनको हम लोगों ने chlorophyll नाम दिया था तो यह light phase कहा होता है ग्रेम आपदध लोग ग्रेना में होता है यह और बोटार्फेज कहां होता है डार्फेज होता है इस्त्रों जो प्लोर क्लोर्फाल का इस्त्रोम वाला reason था उसमें यह डार्फेज वाले reaction होते हैं ठिक है तो इन दोनों के बारे में हम लोग एक एक करके जारेंगे अब यह पूरा mechanism है फोटो सिंथेसिस का आप देखो questions ऐसे नहीं पूछे जाते एक्जाम में कि फोटो सिंथेसिस के mechanism को explain करेंगे क्योंकि यह बहुत बड़ा question हो जाएगा और इसको लिख पाना या लिखने में परिसानी भी होगी तो इसमें पूछा जाता है कि what are the main steps of photosynthesis तो photosynthesis का यह जो mechanism है यह तीन step में पुरा होता है तीन step में से दो step जो है वो light phase में होते हैं और एक step जो है वो dark phase में होता है ठीक है ना वो तीन step कौन कौन से हैं उनको आप समझो पहला step है absorption of solar energy ठीक है ना पहला step क्या है solar energy का absorb करना यानि solar energy कैसे absorb होगी दूसरा जो step है वो है conversion of solar energy into chemical energy conversion of solar energy into chemical energy solar energy का chemical energy में conversion कैसे होगा यह दोनों जो process है वो कहां होते हैं light phase में होते हैं और जो तीसरा important है वो है reduction of carbon dioxide reduction of carbon dioxide into carbohydrate यह तीसरा step है यह तीसरा step कहां होता है और फोटो सिंथेसिस की जो प्रक्रिया हैं वो तीन स्टेप में complete हो गई absorption of solar energy conversion of solar energy into chemical energy and reduction of carbon dioxide into carbohydrate यह तीन स्टेप में complete हो गई अब इन तीनों स्टेप को अच्छी तरीके से समझेंगे मैंने आपको बता है कि तीन में से दो स्टेप कहां हुए light phase में हुए एक स्टेप कहां हुआ dark phase में हुआ अब इसको हम लोग समझेंगे कि आखिर इसमें होता क्या है इन processes में चीजें किस तरीके से change होती है और plant अपने लिए food कैसे बना पाता है तो लीफ के अंदर में जो chloroplast है उसके अंदर मौझूड chlorophyll solar energy को absorb करने का काम करता है अब यह जो solar energy है पहले भी इसके पहले भी हम लोगों ने बात किया कि solar energy को हम लोग क्या कहते है एक energy का form है और वह energy किस रूप में होती है है photons के रूप में होती है the stream of light the tiny particle of stream of light is known as photon and photons are known as the packets of energy photons को हम लोग क्या कहते है packets of energy कहते है अब यह जो visible part है light क्या तो उसमें सात कलर है और सातों कलर में जो photosynthesis का rate है वो अलग-अलग होता है सबसे ज्यादा photosynthesis का rate किसमें होता है उसके बास blue color में और सबसे कम green color में होटा हूं ठीक ऐन की डूब और सबसे कम green green color में क्यों काम होता है मैंने आपको बताय आपको बताया क्रिण कंदER जब chlorophyll को उपर में गिरता तो भी जीन डीन डीन прин को क्या कर देता है रिप्लैक्ट कर देता है ठीक है दूसरे स्टेप में थिंष्टेप से तीप स्थे तो कई बार कंफ्यूजन होती है कि इसी को कई बार उख्य Fall में कॉन कउछे पहला ये दूसरा और तीसरा इसमें डार्क फेज में है यह याद रखेंगे और यह दूसरे के अंदर तीन स्टेप्स हैं ठीक है ना तो यह कह रहा है कि सोलर एनर्जी केमिकल एनर्जी में कैसे बनेगी तो उसमें पहला स्टेप है हमारा से ओफ़र मेशन आएटीपी जानते हैं यह देटीपी में जब इनर्गेनिक फॉसकेट मिलेगा यह और फॉसपेट जूड़ जाएगा तो डायी का मतलब और अगर फोटोलिसि सोफ वाटर करें वाटर का तूटना करें टैस्प्लिटिक आफ वाटर मॉलीक्यूलिप्रेजएंस उप सॉन लाइट करें लाइत एनर्जी से अकर वाटर वाटर मॉलीकूल को तो है तो असका हम लोग कि तहेते fix enjoyed thought प्रोडक्टी के रूप में या औप बाइप्रोडक्ट की रूप में क्या निकलता है का ओक्सिजंग इस निकलती है तो फोटो सिंसिन सम्सी करते हैं औक सीज़नगा से यह ज इंकरते हैं ठीक है यह औक सिंसन रिलीज़न तुटने-स-स चाहा से ओक करते हैं या प्लांट अपने रेस्परेशन के प्रोसेस में भी एब्सॉर्ब करता है ठीक है कि यह जो हाइड्रोजन बच किया तो हाइड्रोजन इस तो रिड्यूस दा एने डीप एने डीप क्या है इसका फुल फॉर्म होता है निकोटीनेमाइड एडेनीन डाइनुक्लियो प्लाइड्रोजन जुड जाएगा तो एने डीप एक एनर्जी कंपाउड के रूप में यूज होने लगेगा हाइड्रोजन के जुड़ते ही तो यह हाइड्रोजन का जुड़ना किसी भी कैमिकल रियक्समें रिडक्शन कहलाता है तो इसलिए यहां पर लिखा है or आवरर द इरेगा पर यहां पर एटीप और नजी ओन वहीů नर्ड़िप यह दोनों के दोनों क्या है और दोनों को एक साथ में हम लोग और यहां ना चलते हैं डार्क फेस में अभी यहां पर दो प्रोसेस के बारे में हमने समझे लिया एब्सार्ब्सन आप सोलर एनरजी किस तरीके से सनलाइट को एब्सार्ब किया गया और उस सनलाइट को क्यामिकल एनरजी में कैसे को एकाम बन गया और तो यह उनेटी प्रक्रियाओं के लिए इनरजी प्रवाइड करने का काम करते हैं अब डार्क फेज में क्या होता है डार्क फेज कहा होता है मैंने बताया कि क्लोरोप्लास्ट के इस्ट्रोमा में होता है इस डार्क फेज में होने वाली प्रक्रियाओं को सबसे पहले explain किया था जो scientist उनका नाम था Malvin Calvin तो Malvin Calvin ने सबसे पहले इसको explain किया था इसी लिए इस पूरे फेज को एक और नाम से जानते हैं उसको कहते हैं Calvin cycle क्या कहते हैं उसको Calvin cycle करते हैं जब हार क्लास में पढ़ेंगे तो इसके लिए इनको Nobel Prize मिला था बहुत important नहीं है लेकिन जानना चाहिए कुछ history भी जानना चाहिए तो Malvin Calvin ने इस फेज को explain किया था इसलिए Calvin cycle कहते हैं और उसके लिए उनको Nobel Prize मिला था 1961 में इस फेज में क्या होता है यहां पे क्या होता है reduction of carbon dioxide into carbohydrate यहां पे जो carbon dioxide है it is first trapped by the RUBP RUBP is an enzyme RUBP क्या है एक enzyme है तो यह RUBP सबसे पहले carbon dioxide को absorb करता है पकड़ता है अपने साथ यह RUBP का कोई काम नहीं है आप लोग ऐसे भी जानते हो कि enzyme का किसी भी chemical reaction में कोई काम है नहीं वह यहां पे केवल इसलिए मौजूद है RUBP कि वह carbon dioxide को इस reaction में ले करके जा सके RUBP का फिल फॉर्म होता है इसका फुल फॉर्म होता है राइबुलोज बाइफ़ोस्पेट क्या नाम होता है राइबुलोज बाइफॉस्पेट इसका फुल फॉर्म होता है ठीक है नोट कर लेंगे इसको तो यह RUBP carbon dioxide को absorb करता है ATP और NADPH से क्या मिल जाता है energy मिलता है और उससे क्या बनता है glucose बनता है आर्यू बीपी का काम था क्यों carbon dioxide को ले जाना तो आर्यू बीपी regenerate हो जाता है ATP अपनी energy अगर lose कर देगा तो क्या बन जाएगा ADP बन जाएगा और यह वापस से अपने पिछले cycle में चला जाएगा जहां पर ADP से फिर क्या बनेगा ATP का फॉर्मेशन होगा उसी तरीके से NADPH अपनी energy lose करके और क्या बना देगा NADP बना देगा और यह NADP वापस से light phase में जाएगा जहां NADP reduce हो करके क्या बनेगा NADPH बनेगा समझ में आर यह है मेरी बाद तो यह हमारे photosynthesis का पूरा mechanism है तो डार्क फेज में क्या हुआ Malvin Kelvin ने इस cycle को explain किया इसलिए Kelvin cycle कहते हैं यहां पर carbon dioxide reduce हुआ और उससे carbohydrate का formation हुआ इस carbon dioxide को सबसे पहले किस ने सब्सक्राइब किया और यू बीपी ने राइबूलोस बाइफास्पेट ने एनरजी कहां से मिली ATP और NADPH से मिली और क्या बन गया ग्लूकोस बन गया तो में जो हमारा product था जो फूट बनाना था वो क्या था ग्लूकोस था ग्लूकोस बन गया हमारा और यू बीपी का काम था क्यवल कार्बन डायोकसाइड को पकड़ के ले जाना तो और यू बीपी फिर से रीजनेट हो गया फिर यह क्या करेगा कार्बन डायोकसाइड को पकड़ेगा इस साइकिल के अंदर ले करके जाएगा एटीपी ने एठीपी लूज की एडीपी बना एडीपी से फिर सें एटीपी का फोर्मेशन होगा जब लाइट फेस्मे होँ जायगा उस्तरीके से 1्प यह इसा सब नोट तयार कर लिब्र और नोट पर लिखा हुआ है उसको अपने कॉपी में उतार लीजिए अच्छी तरीके से और कॉपी हो गएरा भी अपना तयार किये रहिए ठीक है किसी भी तरीके का कोई भी डाउट हो कुछ भी पूछना हो तो आप मुझसे संपर्ख कर सकते हैं मेरे वाटसप नंबर पर ठीक है तो आप लोग पढ़िए समझिए और मेरे टेलेग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब करिए आप लोग साथ साथ में ताकि कोई भी नया नोटिफिकेशन होगा तो मैं आपको दे सको तो यहां पर आप लोग वीडियो पॉस करके और सारा का सारा यह नोट कर लिजिएगा पूर बेट